Bharatiya Janata Party अस्तित्व में रहेगी, Bharatiya Janata Party सत्ता में रहेगी, देश के अंदर शांति, अमन और चैन कायम नहीं रह सकता। और जब देश में नफरत के बीज बोए जाएंगे, जब देश में शांति ही नहीं होगी, तो देश तरक्की नहीं कर सकता, नौजवान को रोजगार नहीं मिल सकता, माताओं बहनों को महंगाई से छुटकारा नहीं मिल सकता, किसान को उसके फसल का दाम नहीं मिल सकता, आम इंसान की जिंदगी की दुश्वारियां कम नहीं हो सकती। और यह बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि Manipur में जो हिंसा हो रही है, Manipur जो पिछले डेढ़ महीने से जल रहा है, आज उस Manipur की हिंसा पर प्रधानमंत्री Narendra Modi की खामोशी यह साबित करती है कि Bharatiya Janata Party चाहती है उनकी नफरत की फैक्ट्री का विस्तार पूरे देश में होता रहे, उनकी नफरत की फैक्ट्री का विस्तार पूरे देश में होता रहे। कभी हिंदू मुसलमान के नाम पे झगड़ा कराओ, कभी हिंदू सिख के नाम पर झगड़ा कराओ, कभी हिंदू क्रिश्चियन के नाम पे झगड़ा कराओ। जब धर्मों का झगड़ा खत्म हो जाए तो जाट और गैर जाट के नाम पे झगड़ा कराओ, हिंदुओं हिंदुओं में झगड़ा कराओ, मराठा गैर मराठा के नाम पे झगड़ा कराओ, हिंदुओं हिंदुओं में झगड़ा कराओ, कुकीज और मैती में झगड़ा कराओ, आदिवासी समुदायों के बीच में झगड़ा कराओ। तो Bharatiya Janata Party दरअसल Bharatiya Jhagda Party बन गई है। Bharatiya Jhagda Party झगड़े कराकर, नफरत फैलाकर, हिंसा फैलाकर पूरे देश की बर्बादी Bharatiya Janata Party का मकसद है। इसलिए मैं हाथ जोड़कर निवेदन करना चाहता हूं इस देश के लोगों से कि इनकी असलियत को पहचानिए। जब तक ये अस्तित्व में रहेंगे इस देश का विकास नहीं हो सकता, नौजवान के हाथ को रोजगार नहीं मिल सकता, महंगाई से छुटकारा नहीं मिल सकता, किसान को उसके फसल का दाम नहीं मिल सकता। डेढ़ महीने से Manipur जल रहा है, सैकड़ों लोग की जान चली गई, कुकीज और मैतीज के बीच में झगड़ा कराया, हिंसा हो रही है, और हिंसा भी कोई सामान्य हिंसा नहीं, उस राज्य की एक महिला मंत्री का घर जला दिया गया।
देश के केंद्रीय मंत्री का घर जला दिया गया, Bharatiya Janata Party का दफ्तर जला दिया गया, तमाम नेताओं को दौड़ा दौड़ा के मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है, हजारों की संख्या में घर जला दिए गए Manipur में, हजारों की संख्या में। और मैं प्रधानमंत्री Narendra Modi जी से पूछना चाहता हूं कि बताओ जरा हमें कि कैसे वहां पर ए के फोर्टी सेवन और विदेशी हथियारों का इस्तेमाल Manipur की हिंसा में हो रहा है। कहां से आ रहे हैं हथियार? चीन से आ रहा है, पाकिस्तान से आ रहा है, म्यांमार से आ रहा है, कहां से आ रहा है? लेकिन प्रधानमंत्री खामोश हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के मुंह से Manipur की हिंसा पे Manipur का मां नहीं निकल रहा है, मां। इसलिए यह साबित होता है कि एक अक्षम, एक गैर पढ़े लिखे, एक ऐसे प्रधानमंत्री देश के अंदर हैं जो देश को बर्बादी की ओर लेके जाना चाहते हैं। उनके पास कोई एजेंडा नहीं है, कोई दृष्टि नहीं है, कोई काम उनको नहीं करना है, सिर्फ नफरत फैलाओ और राज करो। यही Bharatiya Janata Party और देश के प्रधानमंत्री का फॉर्मूला है। और जैसा मैंने आपको कहा, हिंदू को मुसलमान से लड़ाओ, हिंदू को सिख से लड़ाओ, हिंदू को क्रिश्चियन से लड़ाओ। जब धर्मों के झगड़े से खाली हो जाओ तो जाट को गैर जाट से लड़ाओ, मराठा को गैर मराठा से लड़ाओ, आदिवासी दो समुदायों के आए आदिवासी के दो समुदायों के बीच में झगड़ा कराओ, आदिवासी को आदिवासी से लड़ाओ। तो ये Bharatiya Jhagda Party का काम है।